है गाईज वेलकम टू ड्राइट रॉक्स यूटूब चैनल गाईज आप सभी के लिए और एक इंट्रेस्टिंग वीडियो लेकर आया हूँ इस वीडियो में आपको एक से बाढ़कर एक फ्रेस एन एमाजिंग टॉप टेन एंडियोट लॉंचर बतने वाला हूँ और इन से भी लॉंचर को यूज करकी आपकी स्मार्फोन के फीचर्स को आप और भी ऑसम बना सकते हैं और जीतना भी लॉंचर आपको यहां पर बताने वाला या पर देखाने वाला हूँ इस लोंजर की होम स्किन में आपको एक डाईलर देखें मिलता है अगर आप उपर देखेंगे यहां पर आपको रीसिन एप्लिकेशन भी मिलेगा अगर आपको menu में जाना है तो यहाँ पर आप slide आप करके menu भी open कर सकते हैं जहाँ पर आपको सभी application देखने मिल जाएगा और आप application को open भी कर सकते हैं इस list का यह मेरा एक favorite launcher है और concept मुझे बहुत ही अच्छा लगा है वैसे आप comment करके बोलिए यह launcher आपको कैसा लगा है इस launcher के साथ साथ सभी launcher का link मैंने description box में दे दिया है जहां से आप direct download कर पाएंगे बढ़ते हैं next launcher की तरब number 2 3D launcher यह एक 3D launcher है यहाँ पर इसको 3D इसलिए बोल रहा है यहाँ आपको background में आपको एक live world पर देखने मिलेगा जो 3D टैप है साथ साथ यहाँ पर आपको unique animation भी देखने मिलता है आप देखी सकते हैं इस वीडियो पर home screen में सभी application automatically categorized organized है जो इस launcher को और भी अच्छा बनाता है और इस launcher की कुछ unique features के बात करें यहाँ पर आपको height application का feature भी दिया जाता है junk cleaner का option भी दिया जाता है battery optimized का option भी दिया जाता है जैसे आप यहाँ पर skin पर इस तरह से slide करेंगे या फिर आप skin को इस तरह से आप move करेंगे साथ इस launcher में आपको live wordpress का download का option भी दिया जाता है जहाँ पर आप live wordpress को download कर सकते है बेगार में set करने के लिए overall बात करें guys यह एक 3D launcher है जहाँ पर आपको काफी सरफ feature प्रवाड किया जाता है और आप यहाँ पर 3D wordpress को download भी कर सकते हैं अगर आपको 3D launcher आपकी smart में try करना है तो इस launcher को जरू सो try करें बहुत ही unique launcher है number three boring launcher बैसे इस launcher का नाम boring है लेकिन यह काफी अलग और कमाल का launcher है home screen पर यहाँ पर आप total 10 favorite application को add कर सकते हैं अगर आप slide करेंगे right side यहाँ पर आप all application को access कर सकते हैं अबिकिस अफ्लिकेसे आपको यह पर देखने मिल जाएगा अगर आप left side slide करेंगे यहाँ आपको phone usage chat भी देखने मिल जाएगा जहाँ पर आपको all screen time details देखने मिलता है most used application details भी देखने मिलता है और यहाँ पर आपको ग्राप्स भी देखने मिलता है जहां पर आप अच्छी से आप फॉन यूसेज को ट्रैक कर सकते हैं अगर आपको clean and minimal launcher आपके smartphone में ट्राइ करना है तो इस launcher को ज़रूर से ट्राइ करें कभी अच्छा launcher है नमबर फोर एस launcher एस launcher एक useful and smart launcher है free beautiful themes भी मिलता है इस launcher में और इस launcher का icons मुझे बहुत ही अच्छा लगा है जो color से बहुत ही अच्छी से उबर के आते हैं और इस launcher में आपको optimize feature भी मिलता है जहां पर आप tap booster करके आपके phone को boost कर सकते हैं जन्क क्लिनर का option भी दिया गया है बैटरी सेबर का option भी दिया गया है जापर आप बैटरी को save करने के लिए इस feature को use कर सकते हैं CPU color को option भी दिया गया है तो कपीचर है Optimize को option भी दिया गया जो आप यूज कर सकते हैं इस launcher का best feature बोलना तो भूली गया हूं यहां पर आपको advanced network analyze का option भी दिया गया है और इस वेजर को आप यूजर को आप यूज करके आप network इंपर में चेक करते हैं कौन से network आपकी smartphone में आप यूज कर रहे हैं अगर आप Wi-Fi से connect रहते हैं वो भी आप चेक कर सकते हैं और साथी साथ अगर आपको speed test करना है तो वह भी आप कर पाएंगे तो internet speed test भी आप सारे से कर सकते इस launcher में तो बहुत ही अच्छे अच्छे feature प्रवाड किया इस launcher में जो आप खुड ट्राइ करोगे आपको परदाश चलेगा नमबर फाइब आई launcher आई launcher एक परफेक iOS launcher है जो Android के लिए बनाया गया है इस launcher को यूज करेंगे तो यहां पर आपको सेम आयो जैसे फिल होगा जो आच्छे से आप्टमाइज है सुटिंग भी आपको आयो जैसे ही मिलता है अगर आप iOS के लटेस्ट वर्ल परफेस को डालोड करा चाहते है तो वह भी आप डालोड कर पाएंगे इस launcher में तो गैस अगर आपकी स्मार्टफन में एपल आयो जैसा फिल चाहिए लुक चाहिए तो इस लॉ आप पर आपको फॉंट चेंग काने का ओप्शन भी दिया गए यहां पर अलग-अलग फॉंट इस्टैल चेंग कर सकते हैं बिना किसी रूट के आप यह पर सेटिंग में जाके फॉंट इस्टैल भी चेंग कर पाएंगे जो इसका बेस्ट फीचर है साती साथ यहां पर एक अच्छी थिम्स भी दिया कि आप तीम्स को डालोल करके सेट भी कर सकते हैं तो गाइस अगर आपको एक स्टैलिस लॉंटर आपके स्मार्फू में ट्राइक है तो इस लॉंटर को जरू से ट्राइकर बहुत ही इमाजिंग लॉंट आए गाइस यह लॉंट आपको कैसा लगा है ज़रूर से नीचे कमेंड कीजिए अगर आपको ये वीडियो अच्छा लग रहा है तो एक लाइक काने के साथ चलकर सब्सक्राइब करके बेल आकां प्रेस करना ना भूले क्योंकि ऐसा वीडियो बनाने बहुत ही मेनत लगता है नमबर सेवन एरो लॉंचर यह एक मिनिमल सिंपल और लाइट वाइट लॉंचर है जो मैंने आपको बॉरी लॉंचर बताया था सेम फिचर इस लॉंचर में भी आप यूज कर सकते हैं लेकिन यहां पर इस लॉंचर में कुछ एडवांस फ्यूचर भी दिया गया है जैसे कि यह एक प्लास पॉइंट है और यह लॉंचर आपकी फॉन की बेचरी को इतना जाते यूज भी ने करता है तो अगर बैटरी भी सेब करना है तो यह लॉंचर ज़रू सु ट्राइक करो यार का माल का लॉंचर है और मिनिमल लॉंचर है नमबर एट विन एक्स लॉंचर करता है जो आप फाइल को एक्सेस करने के लिए यूज कर सकते हैं यहां पर आपको रिसाइकल बीन का अप्शन भी दिया गया जो आपको कम्पीटर में मिलते हैं तो काफी कुछ यह कंपीटर जैसे फीचर मिलते हैं इस लॉंचर में सुगाइस अगर आपके स्मार्पान को कम्पीटली उनिस्टेंड ओएस जैसा ट्रैसफर्म करना चाहते है तो इस लॉंचर को ज़रुसर ट्राइब करें जो एक परफ्रेक्ट उनिस्टेंड ओएस लॉंचर है नमबर नाइन लाइट लॉंच लॉंचर यह लॉंचर बेस्ट और आसम है इस लिस्ट का जैसी के है तो यह लॉंचर आपको कैसा लगा है नीचे कोमेंट करके जरूर बोलिए तो यह एक 3D लॉंचर है जो आपकी स्मार्फोर में यूज़ करके देख सकते हैं नमबर 10 लॉंचर का नाम है लेंस लॉंचर लेंस लॉंचर एक एमाजिंग और यूनिक लॉंचर है जैसी आप क्ली साथ करेंगे यह आपनिकोर 安 Career सकते हैं ड्योक्ते सकते हैं स्केल फिक्टर शेट कर सकते हैं आप इस पगार से देखी सकते हैं और ये एक पूलर लॉंचर भी है जो आपकी स्मार्फ़र में आप सेत कर सकते हैं अगर आपके एक 3D स्टायल में एक अलएट किसम का launcher ट्राइब करना है तो इस लॉंचर को ट्राइंग जरूर कर सकते हैं जो भी कहां से बेस्ट लॉंचर है और काफी कमाल का लॉंचर है किसी को अगर फास्टेम दिखाएंगे तो वो आपको जरू कोसिंग करेगा इस लॉंचर का नाम क्या है इस वीडियो पर मैंने आपको एक सबाद कर एक टॉप टैन एमाजिंग लॉंचर बता दिया है जो आप इस भी लॉंचर को आपके स्मार्फिन में ट्राइ कर सकते है इस भी लॉंचर में से आपको कॉंसे लॉंचर पसंद आया है निचे कमेंट करके जरूर बोलिए और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को स्यार किजिए लाइक किजिए और कुछ पोचना चाहते है तो कमेंट किजिए और साथे साथ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल लाकम प्रेस तो जारू किजिए कि ऐसा वीडियो आप सभी के लाते रहता हूँ